हेलो दोस्तों आप देख रहे हैं चैनल ट्रिक में और इस चैनल में मैं आपको बताता हूं जी के याद करने की फणी सौट ट्रिक्स यहां मैं आपको बताने जा रहा हूं भारत के प्रदान मंतरी करम सहीत याद करने की ट्रिक आपको सिर्फ एक सेंटेंस याद करना है जलाई मोची ने रवी की चपल, रवी गुंडे ने मारा फिर मन से जलाई मोची ने रवी की चपल, रवी गुंडे ने मारा फिर मन से या फिर आप जल्दी में इसे याद कर सकते हैं का फुल निव लेना ठीक है तो यह जा से हो गए आपके फर्स्ट जवार लाल नहरू लाज से हो गए लाल बाहतर सास्तरी ई से हो गए आपके इंद्रा गांधी ई से हो गई आपकी इंद्रा गांधी मा से हो गई आपके मौरजी देसाई चा से हो गए आपके चरड सी रा से हो गए आपके राजीब गांधी वी से विश्मनाद चा से चंद्रा से कर रा से राव मतलब नरसिमहराव हमें सिर्फ राव याद रखना है बी बिहारी मतलब अटल बिहारी गुंडे मतलब गुंडा इतना याद रहेगा आपको गुंडा मतलब देव गुंडा पूरा ना में आद करने जरूत नहीं है सिर्फ गुंडा याद रहेगा देव गुंडा फिर आपका आता है मारा मारा मतलब मार कुमार में आ रहा है कु मैंने नमबर लेकर लेकर दोस्तों अगर आप भी कोई ऐसी फणिक बनवाना चाहते हैं या आपके पास भी ऐसी कोई ट्रिक है तो नीचे कमेंट जरू करें और हां अगर आप अपने दोस्तों का भला सोचते हैं तो इसे सेर जरू करें अब इस टिकमे में जहां कन्फीजन हो सकता है वहां मैं आपको बताता हूँ जैसे कि यहां दो बार जो है रा आया है रा से रा रा से रा मतला नारसिमाराव तो सब को पता है कि राजिब गांदी का नाम जो पराना है राजिब गांदी परान है तो राजिब गांदी पहले रखे नहीं है पहले याद रखना है ठीक है नर्शी मराओ को बाद में याद रखना है इसी तरह दूसरे हैं मा मा से मोर्जी दिसाई और मा से मनमोहन सिंग तो आपको पता चरण सिंग का नाम पॉपलर पहले सुना है तो इस जो भी प्रान है उनका पहले पहले जैसे चरण सिंग पहले याद रखना है, राजीव गांदी का पहले याद रखना है, वस यही है अब मैं थोड़ा सेंटेंस का थोड़ा मतलब से लाता हूँ जलाई मोची ने रवी की चपल कोई मोची था जिसकी चपल जो है कोई मोची था जिसने चपल जला दी रवी की जलाई मोची ने रवी की चपल अगर मोची रवी की चपल जला रहा है और रवी जो गुंडा अदमी है रवी जो गुंडा अदमी था तो रवी गुंडे ने मारा फिर तो रवी गुंडे ने कह करा मारा फिर और बहुत मन लगा के मारा बहुत अच्छे से मारा तो आपको यह आराम से याद रह सकता है बहुत ही फनी है जलाई मोची ने रवी की च आते हैं तो टिकमेन चैनल को अभी फ्री सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें